पंजाब के लुधियाना से कांग्रेस सांसद रवनीत सिंह बिट्टू बीजेपी में शामिल हो गए हैं। लोकसभा चुनाव के लिए वोटिंग से ठीक पहले बिट्टू का बीजेपी में शामिल होना पंजाब में कांग्रेस के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। बिट्टू पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री बेअंत सिंह के पोते हैं, जिनकी 1995 में आतंकियों ने हत्या कर दी थी। कभी बिट्टू की गिनती राहुल गांधी के करीबी नेताओं में होती थी। बिट्टू ने अपना पहला लोकसभा चुनाव 2009 में कांग्रेस के टिकट पर आनंदपुर साहिब सीट से लड़ा था। यहां बिट्टू ने अकाली दल के जलदीप चीमा को 97,000 वोटों से हराया था, जिसके बाद 2014 में कांग्रेस पार्टी ने रवनीत बिट्टू की सीट बदल दी और उन्हें लुधियाना सीट से अपना उम्मीदवार बनाया। यहां उन्होंने आम आदमी पार्टी के HS फुल्का को 19,000 से ज्यादा वोटों से हराया। 2019 में कांग्रेस ने उन्हें दोबारा लुधियाना सीट से टिकट दिया और इस बार बिट्टू ने लोक इंसाफ पार्टी के सिमरनजीत सिंह बैंस को करीब 76,000 वोटों से हराया। मार्च 2021 में पश्चिम बंगाल में जब विधानसभा चुनाव हो रहे थे तो कांग्रेस पार्टी ने बिट्टू को कुछ समय के लिए लोकसभा में पार्टी का नेता भी नियुक्त किया था। उस समय में लोकसभा में कांग्रेस के नेता रहे अधीर रंजन चौधरी विधानसभा चुनाव में व्यस्त थे। बंगाल में अधीर रंजन चौधरी का गृह राज्य है। हालांकि चुनाव के बाद अधीर रंजन ने फिर से अपनी जिम्मेदारी संभाल ली थी। पंजाब में रवनीत सिंह बिट्टू कांग्रेस के एक बड़े और जाने पहचाने नेता रहे हैं। सांसद के साथ वो पंजाब युवा कांग्रेस के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। युवा कांग्रेस अध्यक्ष रहते हुए बिट्टू ने पंजाब में ड्रग एडिक्शन के खिलाफ बड़ा अभियान चलाया था और 2011 में राज्य में ड्रग प्रिवेंशन बोर्ड स्थापित करने की मांग को लेकर हुए भूख हड़ताल में अहम भूमिका निभाई थी। इससे पहले 2010 में उन्होंने पंजाब को नशा मुक्त बनाने के लिए 45 दिनों तक 1500 किलोमीटर की पदयात्रा भी निकाली थी। बिट्टू लुधियाना जिले से हैं। 10 सितंबर 1975 को लुधियाना के कोटली गांव में जन्मे बिट्टू पेशे से खुद को किसान बताते हैं। बिट्टू उस समय से भी चर्चा में आए जब उन्होंने 3 कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग को लेकर बजट सत्र की शुरुआत के दौरान तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के अभिभाषण के दौरान सेंट्रल हॉल में नारेबाजी भी की थी। साथ ही बिट्टू ने आंदोलन के दौरान किसानों के नारेबाजी के साथ और खिलाफ दर्ज किए गए मामलों पर विरोध भी दर्ज किया था।